पत्रकार बंधुओं को बहुत बहुत नमस्कार और हमेशा की तरह आपका स्वागत है इस राज्य सरकार की पहली मंत्री परिषद की बैठक की प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिसके अंदर जो महत्वपूर्ण बिंदु जिन पे चर्चा हुई और निर्णय हुए वो आप तक और आपके माध्यम से राजस्थान की जनता तक पहुंचाने के लिए आप जो यहाँ पधारे हैं, आपको एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे साथ जोगराम जी, खिरोड़ी जी यहाँ पे मौजूद हैं। आज की इस बैठक में माननीय मुख्यमंत्री भजनलाल जी और मंत्रिपरिषद के सभी सदस्यों द्वारा ये निर्णय हुआ कि पूर्ववर्ती राज्य सरकार द्वारा पिछले 6 महीनों में जो निर्णय लिए गए उसकी एक समिति जांच करेगी और उसकी समीक्षा 3 महीने के अंदर माननीय मुख्यमंत्री जी को प्रस्तुत करेगी। संकल्प पत्र भारतीय जनता पार्टी का 2023 चुनाव का, उसको राजस्थान की भजनलाल सरकार ने नीतिगत दस्तावेज का दर्जा दे दिया है। लोकतंत्र सेनानी, जिनकी सेनानी सम्मान निधि जो पिछली सरकार ने बंद कर दी थी, उसको वापस से बहाल कर दिया गया है। लोकतंत्र सेनानी सम्मान निधि 2008 उसको बहाल कर दिया गया है और इससे आपातकाल के अंदर जो लोकतंत्र की रक्षा के लिए जिन्होंने लड़ाई लड़ी, उन मीसा बंदियों को फिर से पेंशन मिलेगी। 20,000 रुपये प्रति माह की पेंशन और 4,000 रुपये मासिक चिकित्सा की सहायता उपलब्ध कराना इसके अंदर शामिल है। राज्य सरकार के पहले 100 दिन की जो योजना है उसमें जो कार्य करे जाएंगे उसके ऊपर व्यापक चर्चा हुई और प्रस्तुतिकरण हुआ। उसके साथ ही पहले 30 दिन के अंदर जो राज्य सरकार ने उपलब्धियां हासिल करी उनके ऊपर भी उसकी एक प्रस्तुति हुई। संकल्प पत्र 2023 के अंदर जो गरीब परिवार की महिलाओं के लिए 450 रुपये में एलपीजी सिलेंडर प्रदान करने की जो घोषणा हुई थी, उसकी पालना 1 जनवरी से लागू हो गई है। इसके अंदर तकरीबन 70 लाख, राजस्थान के अंदर 70 लाख प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना से जुड़े हुए परिवार हैं। तकरीबन 3.5 लाख बीपीएल सहित टोटल 72.83 लाख परिवार इसके पात्र हैं। प्रत्येक परिवार को एक माह में अधिकतम एक गैस सिलेंडर सब्सिडी पर उपलब्ध कराया जाएगा। उसी के साथ अन्नपूर्णा रसोई योजना 6 जनवरी 2024 से उसमें परिवर्तन करा गया है और जहां पहले 450 ग्राम भोजन उपलब्ध कराया जाता था, अब उसको बढ़ाकर 600 ग्राम कर दिया गया है, जिसके अंदर चपाती है, दाल है, सब्जी है, मिलेट्स हैं और आचार है। मिलेट्स खास तौर से क्योंकि बाजरा के अंदर राजस्थान पूरे देश के अंदर नंबर 1 प्रोडक्शन के अंदर है और ज्वार में मेरे ख्याल से तीसरे चौथे स्थान पर है। और प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी इसको श्री अन्न की, जो स्वास्थ्य के लिए बेहतर हो, उस नाम से इसको पुकारा। पहले जो थाली टोटल 25 रुपए की होती थी, जिसमें 17 रुपए सरकार की तरफ से दिए जाते थे, उसको बढ़ाकर अब 30 रुपए की कर दी गई है, जिसमें 17 नहीं 22 रुपए राज्य सरकार द्वारा दिए जाएंगे। पेपर लीक की रोकथाम के लिए जो स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम का गठन हुआ था, उसने काम करना शुरू कर दिया है। और उसी तरह राज्य में संगठित अपराधों पर नियंत्रण करने के लिए जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स का गठन करा गया था, उसने भी काम करना शुरू कर दिया है। चूरू के अंदर हथियारबंद लोगों को पकड़ा गया, हथियार और असला वहां से बरामद हुआ है। उसी तरह अब यह नियम बना दिया गया है कि जो इस तरह की संगठित अपराधों के अंदर शामिल होगा, उनकी प्रॉपर्टीज कहां कहां है उसका पूरा ब्यौरा भी साथ में होगा, ताकि इलीगल प्रॉपर्टीज को तुरंत जब्त कर दिया जाए या उसको ढहा दिया जाए। उदाहरण के तौर पे गोगामेड़ी जो अक्यूज्ड थे, उसके घर को, जो इलीगल घर था, उसको तोड़ दिया गया।
सीबीआई को भी राज्य में अनुसंधान करने के लिए अभी राज्य सरकार की कोई अनुमति की आवश्यकता नहीं है। अवैध खनन को रोकने के लिए खान विभाग, राजस्व, वन, पुलिस और परिवहन विभाग सम्मिलित होकर ये जो दस्ते हैं, ये जिले कलेक्टर की निगरानी के अंदर 15 जनवरी से लेकर 31 जनवरी तक इनका एक विशेष अभियान चल रहा है। राजस्थान विकसित भारत संकल्प यात्रा पिछले एक महीने के अंदर तकरीबन 10,550 ग्राम पंचायत और शहरी स्थानों पर कार्यक्रम का आयोजन कर चुकी है, जिसमें तकरीबन 2.5 करोड़ लोगों ने, नागरिकों ने इसमें हिस्सा लिया और तकरीबन 1.5 लाख जनप्रतिनिधियों ने इसमें अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। जो कैंप लगे उसके अंदर तकरीबन 1.58 करोड़ से अधिक व्यक्तियों की स्वास्थ्य की जांच हुई, जिसमें 1.98 लाख जांचें सिकल सेल की करवाई गई। पीएम सुरक्षा बीमा योजना के अंदर तकरीबन 5 लाख से ज़्यादा कार्ड बने हैं। पीएम ज्योति बीमा योजना के अंदर तकरीबन 3 लाख व्यक्तियों का रजिस्ट्रेशन हुआ है। उसी तरह तकरीबन 50 लाख आयुष्मान भारत कार्ड की eKYC की गई है और 10 लाख से अधिक किसान क्रेडिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। जो special anti gangster task force बनी है उसके अंदर तकरीबन 31 इनामी अपराधियों तथा भू माफिया, शराब माफिया और संपत्ति संबंधी अपराधों से जो जुड़े हुए लोग थे उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। तकरीबन 260 को इसके अलावा गिरफ्तार करा गया है। सक्रिय आपराधिक गैंग के सदस्य व सोशल मीडिया पर तकरीबन 200 फॉलोअर्स जो थे उन पर कार्रवाई करी गई है। आपके माध्यम से जो युवा हैं उनको ये सूचना देना चाहते हैं कि इस तरह के जो गैंगस्टर्स हैं उनकी सोशल मीडिया से वो दूर रहें, नहीं तो उनके ऊपर जांच होगी और फिर कार्रवाई हो सकती है। जिस तरह से भजनलाल जी की सरकार ने, राजस्थान की भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने ये निर्णय लिया था कि अपराधियों के ऊपर, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के ऊपर, पेपर लीक के ऊपर सख्त कार्रवाई होगी, इसके ऊपर पूरी तरह से एक्शन शुरू हो गया है। साथ ही जो जन सुविधाएं और जो देश का जो पैसा है, देश की जो आर्थिक शक्ति है, आज वो प्रधानमंत्री मोदी जी की लीडरशिप में राजस्थान के अंदर घर घर तक वो पैसा, उसकी ताकत हर नागरिक तक पहुंच रही है।
ईस्टर्न कैनाल प्रोजेक्ट को लेकर जो पीने के पानी की बड़ी समस्या है, उसको लेकर भी मुख्यमंत्री जी और राजस्थान की सरकार प्रबल कदम उठा रही है। जल्द उसके ऊपर भी आपको सूचित करा जाएगा। मेरे साथ जोगाराम जी हैं और डॉक्टर किरोड़ी जी हैं। मैं आग्रह करूंगा अगर वो कुछ इसमें जोड़ना चाहें।
बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी मित्रों का। महत्वपूर्ण बिंदुओं पर हमारे वरिष्ठ साथी ने आपके सामने समय रखे दो विषय। एक तो हमारी सभी विभागों का 100 दिन का कार्य योजना बनी है और आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने सभी से अपेक्षा भी की है, सबने कार्य प्रारंभ भी कर दिया है कि 100 दिन के अंदर अंदर सभी विभाग अपनी कार्य योजना बनाकर पेश करें, उस पर क्रियान्विति शुरू होगी। साथ ही साथ हमारा जो संकल्प पत्र है उसको हमने नीतिगत दस्तावेज के रूप में लिया है। उसमें जितने भी हमारे संकल्प है यथासंभव हम शनि शनि सभी को पूर्ण करने का पूरा प्रयास करेंगे। और अभी तक जैसा आपके सामने आदरणीय राठौड़ साहब ने बताया, हम प्रयास करेंगे कि आने वाले बजट सत्र से पूर्व पूर्व करीब 30, 35 और 40% जो हमारे संकल्प है उनको पूरा करने का पूरा प्रयास करेंगे। दो विषयों पर जो महत्वपूर्ण है आदरणीय किरोड़ी लाल जी आपसे निवेदन करेंगे, एक तो हमारे भर्ती परीक्षा से संबंधित और एक अन्य विषय पर। आदरणीय किरोड़ी लाल जी।
मेरे दो साथियों ने जो आज की कैबिनेट मीटिंग थी उसकी पूरी जानकारी दी। जो राजस्थान लोकतंत्र सेनानी सम्मान निधि नियम 2008 है उसको बहाल किया आज कैबिनेट ने, लेकिन ये फिर ड्रॉप कर दिया गया, फिर बहाल कर दिया गया। इसको टालने की दृष्टि से सरकार विधानसभा में बिल लाएगी, इसलिए बार बार इसमें किसी प्रकार की अड़चन पैदा नहीं हो। और मीसा के अलावा DIR तथा CRPC के धाराओं में जो गिरफ्तार रहे हैं उनको भी पेंशन मिलेगी। तो एक तो बात यह है। दूसरा, अपने कुछ काम ऐसे हुए हैं जैसे राज्यवर्धन सिंह जी ने कहा था कि 6 महीने के कामों की हम समीक्षा करेंगे, लेकिन 5 वर्ष में काम कुछ ऐसे हुए हैं जो नॉन BSR rate पे कर दिए गए। BSR rate जो सरकार की होती है उसका वायलेशन हुआ, RTPP act का टेंडरों में वायलेशन हुआ। उदाहरण के तौर पर मैं जानकारी देना चाहूँगा आपको कि कोटा में मुख्यमंत्री गहलोत की भी प्रतिमा सरकारी धन से लगा दी गई, शांति धारीवाल की लगा दी गई। शांति धारीवाल जी नहीं, आर्किटेक्ट अनूप भरतरिया की भी लगा दी, और धारीवाल जी के राजनीतिक सलाहकार RD Meena की भी लगा दी। तो ये जो नॉन BSR rate पे काम किए सरकार ने 5 साल भी जहाँ जहाँ भी, उनकी जांच की जाएगी और दोषी को दंडित किया जाएगा। तीसरा, जो सबसे पहली मांग हमारे सामने आई सरकार के कि कुछ लोग RS के बच्चे धरना दे के बैठे हैं और उनकी मांग जिनाइन है। सरकार ने उनकी मांग को जिनाइन इसलिए माना कि इसमें 30-35% छात्र ऐसे थे जिन्होंने विधानसभा के चुनाव में पार्टिसिपेट किया तो अपनी तैयारी नहीं कर पाए। उस दृष्टि से ये RS की परीक्षा आगे खिसकाने का निर्णय सरकार ने लिया है। किंतु साथ में ये भी तय किया है कि बार बार ये नौबत नहीं आए कि परीक्षा की तिथि बढ़ाई जाए। उस दृष्टि से निर्णय ये भी किया गया है कि UPSC की तर्ज पर RPSC भी अपना परीक्षाओं का कैलेंडर जारी करे।
बहुत सारे आरोप लगाए थे, तो क्या इस पहली बैठक के अंदर उन विषयों के ऊपर भी चर्चा हुई कि उनकी भी जांच करवाई जाए, उन पे भी जांच हो?
ये पहले ही मुख्यमंत्री जी ने बता दिया है कि हमारी सरकार जीरो टॉलरेंस पे काम करेगी। और आपको पता है कि एक SIT का गठन कर दिया गया है, जो SIT जो जितने भी पेपर लीक हुए थे उनकी जांच कर रही है, कई लोगों को गिरफ्तार भी किया है। तो हमने जो मुद्दे उठाए थे और सरकार ने जो लापरवाही बरती थी, चाहे पेपर लीक का मामला हो, चाहे जल जीवन मिशन का भ्रष्टाचार हो, चाहे IT का हो, सब पर सरकार अलर्ट होकर उनके खिलाफ कार्रवाई करेगी।
सबका।
जून या जुलाई में
नहीं, 22 जनवरी के लिए भी कुछ चर्चा हुई है क्या कि जिस दिन राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा है उसमें कई राज्यों में अवकाश
ना 22 जनवरी की कोई छुट्टी नहीं होगी, रूटीन में काम होंगे और जो राम भक्त जो कार्यक्रम होंगे देश भर में, विशेषकर अयोध्या में, उसी तर्ज पर मंदिरों में कार्यक्रम होंगे।
क्या RPSC का एग्जाम कब लिया जाएगा आगे?
संभव था जून जुलाई में वो RPSC तय करेगी, लेकिन अभी खिसकाने का निर्णय लिया गया है।
ये अधिकारी तय करेंगे, अलग अलग फैक्टर्स को ध्यान में रखें। मोटा निर्णय ये है कि ये जो परीक्षा है इसको आगे करा जाएगा।